अगर हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो अभी करें और उसके साथ नोटिफिकेशन बेल पर भी आप एक बार टैप कर दीजिए ताकि तभी मैं वीडियो सब्लोड करता हूँ तो आपको नोटिफाइब होता जाएगा हे हे कैसे है आप सभी तो आज के वीडियो में रेड्मी 6 का फास्ट बूट करेंगे फास्ट बूट यानि अगर आप पहली बार मॉबैल लिये है तो इसको कैसे सेट अप करें अगर आप हमारे चनल पर नहीं है तो आपको पता है क्या करना है सब्सक्राइब पर ठोगिएगा एंड लाइक जरूर कीज़े शेर कीज़े अपने फ्रेंड्स के साथ देर सरे यूसफूल वीडियोस बनना रहा है इस चनल पर तो चलिए अभी देखते है रेड्मी 6 को फरस्ट बूट करके क्या क्या स्टेप्स फॉलो करना पड़ता है तो यह रेड्मी 6 एक बहुत ही इतना भी ज्यादा बड़ा नहीं तो बहुत ही आसानी से आपके हाथ में फिट हो जाना चाहिए तो ऐसे कॉल करने के लिए और शाओमी का कुछ फीचर्स बहुत अच्छा रहता है तो वैसे यूटिलाइस करके आप डेली उसेज के लिए ले सकते हैं मोबाइल बहुत ही ब यहाँ पर आपको छोड़ा सा अरो दिखेगा उसके उपर एक बार टैप करना है मैं थोड़ा ब्रैटनेस अर्जेस्ट करता हूँ ताकि आपको अच्छी तरह से दिखे तो सबसे पहले आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना पड़ता है तो लैंग्वेज ऑब्यसली इंग् टैप होगा यानि कि जो भी इंडिया के रिलेटेटड कीबॉर्ड का इंफॉर्मेशन हो अलग अलग ऐसा इन्फॉर्मेशन वह आटोमेटिकलि सेट कर लेगा यहाँ पर अगर आपके पास इंटनेट connectivity है तो जरूर यहां से connect कीज़ेगा अगर internet आपका connectivity नहीं है तो कोई बात नहीं आपर आप skip भी कर सकते हैं बाद में आप internet connect कर सकते हैं तो अभी हम फिलाल skip करेंगे तो skip करने के बाद यहां पर इनका terms and conditions जो भी रहता है उसको agree करना पड़ता है उसके बाद next arrow पर tap करेंगे यहां पर आपको sim card insert करना होगा अगर आप अभी आपके पास sim card है तो insert कर दीजिए जस्ट आपको यहां पर जो sim ejector tool दिये रहते है box में तो उसको use करके यहां पर side में है तो यहां से आप निकाल के sim card डाल सकते है भी और उसके बाद next पर tap करना है अगर आपके पास अभी sim card insert नहीं करना चाहते है तो कोई बात नहीं यहां पर जैसे भी next arrow पर tap कर सकते है तो यह रहा google services तो google services यानि की जो भी applications हो पहले वो locations आपका देखेगा and location improve करने के लिए wifi bluetooth services यूज़ करेगा तो वो बल आपको agree करना है अगर आप अभी इसको enable नहीं करना चाहते है तो disable कर सकते है बाद में भी आप enable कर सकते है देखे अभी आप enable करेंगे थोड़ा नहीं थोड़ा battery consume होता रहेगा वो तो जब चाहिए तब आप location को on कर सकते है वैसे भी next है install updates and apps ओके ओके इन सब होने के बाद last में I agree आता है तो just एक बार tap करना है just a second यहाँ पर set password तो यहाँ से fingerprint है तो fingerprint आप setup कर सकते है या फिर सिर्फ screen lock जो है वो कर सकते है हम fingerprint setup ज़रूर करेंगे क्यों नहीं तो fingerprint setup करने के लिए पहले pattern pin या password देना पड़ता है तो अभी हम एक pattern बनाएंगे तो आपका जो भी comfortable pattern हो वो आप बनाएगा मैं just दिखाने के लिए एक simple pattern बनाता हूँ यहाँ पर तो ऐसे हम pattern करेंगे और इसके बाद फिर से आपको करना है यानि two times confirm करने के लिए next हम confirm पर tap क करेंगे अभी हम fingerprint को setup करेंगे तो देखे fingerprint setup करने के लिए जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं तो मैं ऐसे tap करते जाता हूँ तो वो fingerprint recognize होता जाएगा तो बस tap करते रहना है and added successfully तो अभी successfully add हो चुका है उसके बाद okay पर tap करना है and यहाँ से additional settings जो Xiaomi का रहता है जैसे कि location अभी फिलाल आफ करेंगे उनका अगर experience program पर join होना चाहते है वो वाला join हो सकते हैं मैं suggest करूँ कि disable कर दीजे कुछ नहीं आप बाद में enable कर सकते हैं जब चाहिए तब क्योंकि सिर्फ battery यूज़ करते हैं हम call करने के लिए फिर features यूज़ करने के लिए अगर आप mobile यूज़ करें तो इन सारे चीज़ों को आप disable कर दीजेगा अपडेट आटोमेटिकली सिर्फ ये एक enable करना है आपको और परसनलाइजड आड रेकमेंडेशन सा कर चाहिए तो enable अदर्वाइस वो भी disable और उसके बाद next arrow पर tap करना है यह रहा theme एक default theme है and another one is limitless limitless any circular icons है यहाँ पर default any square में icons दिखता है आपको कुछ visual changes रहेंगे बस उतना ही जो भी आपके पसंद हो वो आप just tap करके यहाँ पर arrow है next का तो setup complete फिर से यहाँ पर arrow पर tap करना है अभी applications load होंगे तो कुछ देर लगेगा just 2-3 minutes उसके बाद applications load हो जाएगा तो अभी देखे out of the box अभी just open किया हूँ मैं box open करक के फस्क बूट कर रहा हूँ तो battery around 65% बचाया है which is really nice तो Xiaomi Redmi 6 very popular model है 720 by 1440 का display आपको मिलता है and Android का 8.1 Oreo चल रहा है इसमें Helio का P22 का chipset लगाया है and उसके उपर जो है octa core का 2.0 GHz का cortex A53 जो है processor लगाया है यह cortex A53 आप under 15,000 रुपीज कोई भी phone लिजिए वहीं आपको मिलेगा तो I think it does a great job क्योंकि reliability wise बहुत बढ़िया है processor तो इसलिए सारे mobile में वहीं use कर रहा है and इसमें आपको 5.45 इंच का screen मिल रहा है LCD IPS display तो 720 by 1440 इसमें HD display है HD plus भी नहीं कहा सकते है and सिर्फ 295 PPI density but खयर आप 8,000 रुपीज पेर कर रहा है तो इतना ही मिलेगा लेकिन इस इस आपको 12 Megapixel का F2.2 वाला camera मिलता है वो भी face detection autofocus के साथ तो बहुत बढ़िया होना चाहिए and यह रहा home screen यहापर lock screen है अभी हम इसको swipe करेंगे या फिर pattern बना सकते है या फिर हम fingerprint को देखेंगे कितना fast है boom there you go अभी unlock हो चुका है and यह बाला home screen Xiaomi Redmi 6 का आपके सामने पहली बार इस channel पर तो बहुत ही जैसे Xiaomi का setup होता है by default वही setup है and यहापर gallery पर जाएंगे कुछ है क्या information यहापर कोई pictures नहीं है यहाँ से security इसमें धेर सर ऐसे features है अगर आप अच्छी तरह से utilize करेंगे तो बहुत ही बढ़िया आप long life तक use कर सकते इस mobile को मैं उन सारे features को जरूर बताऊंगा आप बने रहे हैं चैनल पर even इसका camera settings का वीडियो भी हम बनाएंगे तो आप बने रहे ह इस चैनल पर तो जल्दी से हम about phone को देख लेते हैं यहाँ से about phone है Xiaomi को पता है सब about phone देखेंगे इसलिए पहला ही वहाँ पर लगा दिया है तो about phone में यहाँ पर new eye version 9.6 stable which is awesome and CPU जैसे के आप देख सकते है RAM है 3GB and internal storage 32GB तो 32GB में around 24GB available है तो यह था about phone जल्दी से camera open कर लेते हैं allow location, deny location कुछ भी कर सकते हैं आप depends and यहाँ पर देखें यह है tap to focus, Xiaomi का phones बहुत अच्छा रहता है camera performance हो कुछ भी हो, HDR mood है AI technology भी इसमें है तो automatically scene detect करके आपको बहतरीन images जरूर देखा तो देखें manual mood भी है आरे बाह इसमें focusing है, shutter speed भी दिये है 1 by 1000 second which is really awesome, 1 by 1000 second to up to 1 by 2 second तक दिये है, बहुत बढ़िया है, 8000 रुपीज में आपको manual mood भी बहुत अच्छी तरह से दिया है, मैं इन सारे चीज़ों को आपको full detail में दूँगा, तब तक के लिए आप हमारे चनल पर बने रही है, subscribe करके like कीज़े इस वीडियो को, मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए, टेक केर अपना, बाई बाई